नव समसर और चेटी चंड महसाओ के चलते सिंधी समाज ने भी इस मोके पर रक्त दान शिविर का जन किया रक्त दान शिविर का उद्गाटन शेहर विधायक बनवाज लाग सिंगल और सभापाती अशोख खन्ना ने किया मेला कमेटिया दक्ष राजकुमार ने बताया कि इस शिविर में सोल यूनेट रक्त दान का लक्ष रखा गया है वहीं 19 मार्थ को चेटी चंड महसाओ का शुवारम धोजारोन के साथ किया जाएगा कर रहे हैं और दग्दान शिविर चाल हुए और हमारे अद्धिक श्री पनवाल सिंगल जी और चेर्मेन अगरपशाद अलवर बादारे में हैं अब तक हम लोगों ने 15 महिलों का नमकर किया है और इसके लाबा और भी वेटिंग में है कितने लक्षे हैं? लक्षे हमारा है एक सेक्याओन कल क्या कारिक्रम होगा? कल का करक्रम सुब़े सब आड रहं सबहाा अट बजे श्री जुलेला सिंदी पंचा त्रस के सिंदुबाय होगा उसके बाद आम बंदारा होगा आम बंदारा के बाद सोबह यात्रह यहसे निकलेगी पूरे शेहरों में होती होई सिंधी कल्चर सिंधी मारे जो दर्वेश और संत हैं स्री जुलेलाल जी मारे इस्टिदेव हैं उनका पूजन और उनके इस्तुती होते वे पूरे शहर में होगी और हौप सकस पे स्काम को पांच वजे महारती का आयजन किया गया है उसके बादी सहर होते वे रात का जो करक्रम है सांसकतिक्स करक्रम और सिंधी कल्चर मेला मंगल पढ़ने में रातरी आठ वजे से उधर नव समसर के मुके पर शियु शक्ति सेवा समीची द्वारा सुबाश चोक से कल्च यात्रा निकाली गए इस पे 351 महिलाओं ने भाग लिया इस मुके पर संशरी बालगनाद में शरी रूपनाद सही शेहर विदायक बनालाग सिंगल सभापतिय शुखना और तिरपोलिया के मेंद शरी जितंदर खेडापति भी मुझूद रही पुलेश शिशक्ती सेवा समीती द्वारा समस्त भक्तगन है उनके स्वयोग से नौचंडी पार्ट वे शिर्मत भागवत कशाका आयोजन जिसकी भवे कलश यात्रा कशुभारम महंत श्री बाबा बालग नाज जी स्तलवोज रूपनाज जी महराज वे शहर विधायक वे अन्पराशद के द्वारा आरिकरम को प्रारम करवाया गया जो कि ये यात्रा मुख्य बजारों से होती हुई खेड़ा पति भवन इसकल पर पहुँचेगी जहां प्रश्टी दिन एक से और चार बजे कथा का वाचन धीपक अवस्ति शास्री द्वारा किया जाएगा और इस तारिकरम के चलते भागवत कथा के चलते प्रश्टी दि अलग अलग रूप की जहांकिया दिखाई जाएगी वे 25 तारिक को विशेश कल्या पूजन वे गव पूजन का आयोजन वे भंडा रेंग का आयोजन किया जाएगा जैश्टी